हेलो फ्रेंड, मैं साकिब आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे अपने चैनल saquib alam tech पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करते हैं आप कैसे SNB bank में या फिर Quick pay बोल दीजिए, सऊदी नेशनल बैंक बैंक बोल दीजिए, Al ahli में कैसे अपनी आईडी को अपडेट कर पाएंगे। जैसा कि आपको पता होगा, आप सऊदी अरब में रहते हैं तो अभी iqama हर एक थ्री मंथ पर अपडेट किया जाता है, यानी रेनुअल किया जाता है। तो हर एक थ्री मंथ के बाद आपको बैंक जाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। बैंक जाने के बाद आपको घंटों घंटा इंतज़ार करना पड़ेगा। जब तक आप आईडी को अपडेट नहीं करेंगे आप कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं कर सकते। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा आप कैसे घर बैठे अपने मोबाइल से ही अपने आईडी को अपडेट कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन हो जाना है। तो मैं अपना अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल दिया, मैं लॉगिन हो जा रहा हूँ। लॉगिन होने के बाद आपको कुछ इस तरह से ओपन होगा। तो आपको मेन्यू वाला, नीचे मेन्यू वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। यहाँ पर बहुत सारा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर सबसे नीचे पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको देखिए ये सेकंड नंबर पर आईडी अपडेट दिखाई दे रहा है और यहाँ पर रेड कलर के साथ इसमें मार्क भी लगा हुआ है, यानी आईडी एक्सपायर है। ये मेरा यहाँ पर आईडी ओपन हो गया है और यहाँ पर बता रहा है कि मेरा आईडी एक्सपायर है। तो अब मैं अप, मेरा आईडी रेनुअल हो गया है, तो मैं अभी कैसे अपनी आईडी को अपडेट करूँगा। तो ये नीचे जो अपडेट आईडी एक्सपायरी है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए मेरा आईडी जो है वो अपडेट हो गया है। अपडेट होने के बाद ये कंफर्म पर प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद यहाँ देखिए एक्सपायरी डेट अपडेट होने के बाद अब यहाँ पर फिनिश करते हैं। फिनिश करने के बाद ये देखिए मेरा आईडी अपडेट हो गया। अब दोबारा से मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ।
आप स्क्रीन पर देख सकते हैं डेट चेंज हो चुका है, यानी हमारी आईडी जो है वो अपडेट हो चुकी है।
वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सऊदी में रहने वाले जितने भी दोस्त हैं उसके साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिए।